अपनी सुंदरता को और बढ़ाने के लिए आज ही हमारा चैनल BeautyExperts सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। कम हाइट वालों का अक्सर मजाक भी उड़ाया जाता है और इसके अलावा करियर अपॉर्चुनिटीज, जॉब के अंदर भी आपको मार खानी पड़ती है। चाहे आप जितने भी इंटेलिजेंट हों, लेकिन आप अपने कद के कारण कभी-कभी अपने लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर पाते। तो इसलिए आप हमारी इस रेमेडी को, हमारी इस वीडियो को जरूर देखिए। आजकल कम हाइट से बहुत से लोग परेशान हैं, जिसका मुख्य कारण है हमारा सही से व्यायाम ना करना या फिर हमारा खान-पान सही ना होना। आजकल के खाने पीने में ना तो ज्यादा कैल्शियम है, ना उसमें ज्यादा प्रोटीन है, ना विटामिन ए है, ना आयरन और ना कॉपर। अब आयरन ना होने का रीजन है आयरन के बर्तन यूज ना करना, यानी कि लोहे की कढ़ाई वगैरह यूज ना करना। तो इन सब जब खनिज पदार्थों की हमारे शरीर में कमी हो जाती है तो हमारा शरीर कैसे ग्रोथ करेगा। तो इसलिए चलिए आज मैं आपको एक ऐसा नुस्खा बताता हूं जिसमें आप 30 से 35 तक की एज तक भी अपना कद बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हमें चाहिए होगा एक गिलास दूध और एक चम्मच गुड़ का। आपको सुबह खाली पेट एक गिलास दूध के अंदर एक चम्मच गुड़ का मिलाकर पीना है। दूध आपको यहां पर सिर्फ गाय का ही लेना है, क्योंकि गाय का दूध ज्यादा गुणकारी होता है हमारे शरीर के लिए। तो आपको सुबह उठकर खाली पेट हल्का कोसा सा गर्म दूध, उसके अंदर एक चम्मच गुड़ का मिलाइए और सुबह सुबह इसका सेवन कीजिए। गाय के दूध में भरपूर मात्रा में कैल्शियम होता है और आपको पता ही होगा कि हड्डियों की ग्रोथ के लिए और हमारे शरीर की ग्रोथ के लिए, कद बढ़ाने के लिए कैल्शियम की कितनी इंपॉर्टेंस होती है। तो इसलिए गाय का दूध पीना बहुत गुणकारी है, जो कि आपके कद को लंबा करेगा। इसके अलावा प्रोटीन भी गाय के दूध में बहुत ज्यादा होता है, तो इसलिए आप एक गिलास दूध खाली पेट गुड़ में मिलाकर जरूर पिएं। अब गुड़ के अंदर एक तो ग्लूकोज की मात्रा काफी ज्यादा होती है, उसके अलावा भरपूर मात्रा में कैल्शियम भी आपको गुड़ से मिल जाएगा। इसके अलावा आयरन और कॉपर भी गुड़ के अंदर होता है, जो कि आपके शरीर की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल है और आपके कद को भी बढ़ाएगा। गुड़ के अंदर फाइबर भी है, जो कि आपके शरीर में से इंप्योरिटीज को बाहर निकालेगा। लेकिन अगर आपको गुड़ गर्मी करता है या गर्मियों के दिन हैं, तो आप याद रखिए कि आप दोपहर के टाइम पर या इवनिंग टाइम पर एक कौली दही की जरूर खाएं, यानी कि एक बाउल दही का अगर आप खा लेंगे तो आपके शरीर के अंदर गर्मी नहीं होगी। तो आपको खाली पेट इस ट्रीटमेंट को करना है और फिर देखिएगा कि 40 से 50 दिनों के अंदर ही आपका कद, आपको उसमें फर्क दिखेगा, आपका कद बढ़ जाएगा। और इस ट्रीटमेंट को लड़के लड़कियां कोई भी कर सकते हैं और कोई भी उम्र के व्यक्ति कर सकते हैं। और अगर आपके बच्चे हैं तो प्लीज़ आप उनको आज से ही गुड़ में दूध मिला दूध मिलाकर और गुड़ को मिलाकर देना शुरू कर दीजिए, ताकि उनकी हाइट हमेशा सही से बढ़ती रहे।
ये हमारी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। खुश रहें, हेल्दी रहें। Thank you so much.